Hello everyone, I am Vishal Singh and welcome back to our channel V S talking. आज मैं इस video में बात करने वाला हूँ open camera app के बारे में, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं open camera app है क्या और इसकी लोड हमें क्यों पड़ती है। तो बहुत सारे लोग हैं जो अपने फ़ोन से वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन फ़ोन के कैमरा में स्पेशली video recording के टाइम ज़्यादा कोई ऑप्शन होता नहीं है। जैसे कि आप भी कोई माइक का यूज कर रहे हैं, लेकिन जो बैकग्राउंड से अननेसेसरी वॉइस है वो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, या वीडियो में काफ़ी नॉइस आ गया है, या फिर फोकस सही से नहीं हो रहा है। ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। स्पेशली मैं मिड रेंज के फ़ोन की बात कर रहा हूँ। अगर आप Samsung S nine S eight की बात कर रहे हैं तो उनके कैमरा ऐप में बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, लेकिन मिड रेंज में काफ़ी कम होता है। इसीलिए आपको अपने फ़ोन में open camera नाम की एक ऐप को इंस्टॉल करना होता है। ये काफ़ी छोटा ऐप है, यानी एक से दो एम बी के बीच का ऐप है, और साथ में इस ऐप में बहुत सारी सेटिंग्स आपको मिल जाती हैं और ये पूरी तरह से फ्री है और प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, यानी कि पूरी तरह से लीगल भी है। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन में open camera इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद उसे ओपन कर लेना है। open camera खोलने के बाद जो सबसे पहले मेरी पुरानी सेटिंग्स हैं उनको रीसेट कर देता हूँ। सेटिंग को रीसेट करने के बाद आपको जो open camera का फर्स्ट लुक है, मतलब आप पहली बार open camera को इंस्टॉल करेंगे तो उसका आउटलुक कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा आपको। अब video पे टर्न करके आप देख सकते हैं कि फोटो से वीडियो में आते ही कितना अंधेरा हो गया, और ऐसा ही आपके फ़ोन के कैमरे के साथ भी होता होगा। तो उसके लिए हम सेटिंग पे चलते हैं। सबसे पहले फेस डिटेक्शन को ऑन कर लीजिए। तो अब हम चलते हैं कैमरा प्रीव्यू पे। कैमरा प्रीव्यू में क्या होता है, जो हमारे कैमरे के स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, क्या नहीं दिखाना चाहते, एंगल हो गया, जूम हो गया, टाइम हो गया, बैटरी हो गया, मेमोरी में कितनी स्पेस है, मतलब ये सब चीज़ आपको इन्फॉर्म करती रहती है। आप ग्रिड लगाना चाहते हैं वो भी यहाँ से लगा सकते हैं, और शो ए क्रॉप गाइड भी आप यहाँ से लगा सकते हैं। शो ए क्रॉप गाइड इस क्या होता है, अगर आप स्पेशली shortfilm वगैरह या कॉमेडी वीडियो शूट कर रहे हैं और वीडियो के ऊपर नीचे जो ब्लैक पट्टी सी लाइन होती है वो लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। ये देखिए अब येलो वाली लाइन बन गई, ये आपको शो कर देगा कि अगर आप ब्लैक पट्टी यूज करेंगे, उस क्या बोलते हैं मेरे को पता नहीं, जो ब्लैक वाली ऊपर नीचे लाइन होती है वो, वो करेंगे तो इतना पार्ट आपका जो है कवर हो जाएगा। आपको जो फोकस करना है इतने में ही दिखाना है, मतलब जो आपका प्रीव्यू होगा वीडियो का, जो आउटपुट निकलेगा वो इतने में ही शो करेगा। तो ये आपको दिखा देगा कि जो आपका फोकस है, जो आपका ऑब्जेक्ट रखना है, इसके बीच बीच में ही रखना है।
इसके बाद अब हम चलते हैं फ़ोटो सेटिंग में। फ़ोटो सेटिंग में आप इसको हाई कर लीजिए, फ़ोटो सेटिंग में आप इसको हाई कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट कर दीजिए और H D R mode on H D R mode on कर लीजिए। और फोटो सेटिंग के लिए स्पेशली इसमें कुछ है नहीं, अगर आप फ़ोटो खींच रहे हैं तो आपके नॉर्मल कैमरे से ही अच्छी फ़ोटोज़ आपको देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं अपने सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यानी वीडियो सेटिंग में। वीडियो सेटिंग में सबसे पहले जो रेजोल्यूशन है वो आपको जितना हाई हो सके उतना हाई रखना है। मेरे में वन एटी है, मैंने वन एटी रखा है। उसके बाद वीडियो फॉर्मेट आप डिफ़ॉल्ट ही रहना रख सकते हैं, आप अगर चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद आ गया वाइब्रेट। वाइब्रेट आपका जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा होगा, लेकिन उतनी ही आपकी स्टोरेज भी भरेगी। मैं यहाँ पे थर्टी रख दिया हूँ। आप उसके बाद आ जाता है फ्रेम रेट। फ्रेम रेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है जब आप वीडियो शूट कर रहे हैं, स्पेशली अगर वीडियो में आप पोस्ट प्रोडक्शन ज़्यादा करते हैं, मतलब वीडियो को एडिट के टाइम में आप ज़्यादा छेड़छाड़ करते हैं, जैसे कि स्पीड तेज़ कर देते हैं, स्लो करते हैं, तो उस टाइम में फ्रेम रेट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फ्रेम रेट का मतलब क्या होता है ये जानने के लिए आप ये देख लीजिए वीडियो बनता कैसे है। तो वीडियो कई फोटो को जोड़ जोड़ के बनता है। अगर पच्चीस फ्रेम रेट पर सेकंड है तो उसका मतलब ये हुआ कि पच्चीस फोटोज़ एक सेकंड में जुड़े हुए हैं। मतलब अगर आपका एक सेकंड का इतना वीडियो है तो उसमें पच्चीस वीडियो जुड़े हुए हैं। अगर पच्चीस पिक्चर हैं और आपने इतनी सी वीडियो को स्लो करके इतना कर दिया तो पच्चीस पिक्चर्स सी ऐड है, और जब स्लोमो होगा तो जो पिक्चर्स हैं वो खुल जाएंगे, मतलब दूर दूर हो जाएंगे। तो जो आपका फ्रेम है वो कुछ ऐसे आएगा, वीडियो ऐसे करके स्लोमो में जाएगा। फॉर एग्जांपल आपने वीडियो शूट किया पच्चीस फ्रेम रेट में और उसके बाद में अगर आप स्लो कर रहे हैं तो वीडियो ऐसे कुछ स्लो होगा। फॉर एग्जांपल मेरा ये हाथ है पच्चीस फ्रेम रेट में ऐसे गया, इसको आप स्लो करना चाहते हैं पच्चीस फ्रेम रेट पे तो ऐसे स्लो होगा। साठ फ्रेम रेट में स्लो करना चाहते हैं तो ऐसे होगा, और अगर वही एक सौ बीस में करेंगे तो बिल्कुल स्मूथ होगा। तो आपको स्लो मोशन देख लेना है कि आप कितना स्लो करना चाहते हैं। तो जितना ही आप फ्रेम रेट ज़्यादा रखेंगे उतना ही आपका जो स्लो मोशन है स्मूथ आएगा, लेकिन उतना ही आपका जो स्टोरेज है वो भी भरेगा। फ्रेम रेट मैं स्पेशली फ्रेम रेट मैं स्पेशली सिक्सटीन रखता हूँ, आप चाहें तो ज़्यादा या कम रख सकते हैं अपने यूज के अकॉर्डिंग। लेंथ कितनी रखें, मैं अनलिमिटेड रखा हूँ, लेकिन अगर आप स्पेशली टिकटॉक वीडियो या स्टोरीज वगैरह बनाते हैं तो अपने अकॉर्डिंग आप टाइम रख सकते हैं, मैं अनलिमिटेड रखता हूँ। उसके बाद फाइल की जो मैक्सिमम साइज़ है वो कितना है, अगर आपको स्टोरेज बचाना है तो अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ऑडियो सोर्स। जैसे कि आप माइक यूज कर रहे हैं लेकिन फिर भी बैकग्राउंड से नॉइस आ रही है तो इसी करके आती है। अगर आप माइक यूज कर रहे हैं तो आपको सेटिंग में जाके सबसे पहले आपको एक्सटर्नल माइक पे क्लिक कर देना है, जिससे जो वॉइस कैप्चर होगा वो आपके फ़ोन के माइक्रोफोन से नहीं, जो आप माइक यूज कर रहे हैं उससे कैप्चर होगा।
उसके बाद अगर आप चाहें तो लॉक को ऑन कर सकते हैं, जैसे कि आप जब रिकॉर्डिंग वाला बटन प्रेस कर दिए तो आपका जो सब चीज़ है लॉक हो जाएगा। मैं अनलॉक ही रखता हूँ। तो यही है कुछ सेटिंग्स और आप देख सकते हैं। अब एक बार मैं वीडियो पर क्लिक करता हूँ, ये मेरा स्क्रीन रिकॉर्ड ऑन है इसलिए वीडियो ऑन नहीं हुआ, लेकिन अब आप ब्राइटनेस देख सकते हैं जो हमने पहले शो कराया था ब्राइटनेस, अब देख लीजिए कितना अंधेरा अंधेरा सा था और अब आप देख सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमें ऐसे ही सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली को ये वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा।